कासगंज दंगे के बाद तिरंगे के प्रति जोश, जज्बा और सम्मान दिखाने के लिए आगरा में एक और TIRANGA YATRA निकाली गई। लेकिन इस TIRANGA YATRA ने आगरा के प्रशासनिक महकमे की परेशानी बढ़ा दी। दरअसल प्रशासन के सामने चुनौती ये थी कि अगर TIRANGA YATRA शहर के संवेदनशील इलाकों से गुजरी तो कहीं कासगंज वाले हालात न बन जाएं, और अगर TIRANGA YATRA को रोक दिया तब भी हंगामा होना तय था। ऐसे में प्रशासनिक अधिकारियों की सूझबूझ से आगरा में कासगंज की तरह आग लगने की संभावना को खत्म किया गया। दरअसल विश्व हिंदू परिषद और BAJRANG DAL ने आगरा में TIRANGA YATRA निकाली, जिसे जिला समाहरणालय पर मुख्यमंत्री के नाम डीएम को ज्ञापन सौंपकर खत्म होना था। ज्ञापन में चंदन गुप्ता को शहीद घोषित करने समेत 5 मांग की गई। मीडिया रिपोर्ट में बताया गया था कि इस यात्रा से पहले फिरोजाबाद में विश्व हिंदू परिषद और BAJRANG DAL के कार्यकर्ताओं की TIRANGA YATRA को जब पुलिस ने रोका था तो उनकी पुलिस से झड़प हुई थी। लेकिन अहम सवाल यह है कि क्या किसी शहर में TIRANGA YATRA निकलने से वहां का माहौल खराब हो सकता है? क्योंकि आगरा में TIRANGA YATRA के दौरान प्रशासनिक मुस्तैदी ये साफ इशारा करती है कि वो दंगों जैसे हालात तक से निपटने के लिए तैयार थे। यात्रा के रास्ते में पुलिस की अतिरिक्त टुकड़ी के साथ घुड़सवार दस्ते को भी तैनात किया गया था। तय कार्यक्रम के अनुसार TIRANGA YATRA शहीद स्मारक से शुरू हुई। कासगंज हिंसा के बाद पुलिस आगरा को हिंसा की आग में झुलसने से बचाने के लिए मुस्तैद थी। समस्या ये थी कि TIRANGA YATRA को रोकने का ऐसा क्या तरीका हो सकता है जिससे लोग उग्र न हो जाएं। संवेदनशील माहौल में इस चुनौती से निपटने का आगरा जिलाधिकारी गौरव दयाल ने बड़ा ही आसान तरीका अपनाया। यात्रा के शहीद स्मारक से आगे बढ़ते ही जिलाधिकारी गौरव दयाल और एसएसपी अमित पाठक लोगों के सामने आ गए। उन्होंने स्मारक से बढ़ते ही VHP और BAJRANG DAL के कार्यकर्ताओं से वो ज्ञापन ले लिया जिसे जिला समाहरणालय में डीएम को सौंपा जाना था। इसके बाद कार्यकर्ताओं को TIRANGA YATRA वहीं खत्म करना पड़ा। हालांकि इस दौरान कार्यकर्ताओं ने जोर शोर से नारेबाजी की। कासगंज की घटना के बाद ये सवाल उठने लगा था कि क्या देश में TIRANGA YATRA निकलने से भी माहौल बिगड़ सकता है। सोशल मीडिया पर लोग तरह तरह से सवाल उठा रहे हैं तो कई तिरंगे का सियासी इस्तेमाल किए जाने पर आक्रोश भी जता रहे हैं। लेकिन लोगों का राष्ट्रवाद के नाम पर TIRANGA YATRA निकाले जाने पर खौफजदा हो जाना चिंता करने वाली बात है। आगरा में तो जिलाधिकारी ने समझदारी से कासगंज वाली घटना को दोहराए जाने से रोक दिया, लेकिन अगर देश का राष्ट्रीय ध्वज भी सियासी वजहों से इस तरह के विवाद में घसीटा जाने लगे तो ये देश के लिए ही नुकसानदेह हो सकता है। जिस तिरंगे के नाम पर पूरा देश एकजुट होता रहा है, उसे ही देश में हिंसा की वजह बनने के कारणों को तलाश कर जल्द खत्म किया जाना जरूरी है। INDIA NEWS VIRAL की रिपोर्ट।